दोस्तो BDS करने से पहले आप ये समझ गिए कि Dental Council of India मानेता देती है किसी भी कॉलिज को अगर उसे BDS स्पोर्ट चलाना है मतलब डेंटिस्ट बनाना है अपने स्टूडेंट्स को दांतों का डॉक्टर बनाना है बैचलर ओफ डेंटल सर्जरी क्या गलती हैं आप दोस्तों नहीं करेंगे सबसे पहली और बहुत बड़ी गलती जो अकसर आप लोग करते हैं दोस्तों अपने देश की एक और देखा जाए तो इतनी बड़ी जनसंख्या जो सामने एक प्रॉबलम की तरह काम करती है किसी भी देश के लिए एक बहुत बड़ी समस्या होती है इतनी बड़ी जनसंख्या को अच्छी तरह से शिक्षा, नियाए और स्वास्ते जैसी सर्विसिस को प्रॉइड करना पर यहाँ पर अपने देश में वैसे ही डॉक्टर्स की बहुत ज़ादा कमी है और इसी को देखते हुए हर साल लाखों स्टूडेंट्स एडमिशन लेते हैं किसी भी तरह की मेडिसिन स्टूडी में या मेडिकल के कॉलिजिस में अब दोस्तों बात यह आती है सबसे पहले किसी भी स्टूडेंट का पहली चॉइस यही होती है कि MBBS करके वो डॉक्टर बन जाए MBBS करने के बाद में बहुत सारे स्टूडेंट्स का गॉर्मेंट कॉलिजिस में नाम नहीं आता है फिर वो प्राइवेट कॉलिजिस का रुक करते हैं प्राइविट कॉलिज का रुप करते हैं, फिर भी नाम नहीं आया, तो वो abroad पढ़ने चले जाते हैं, जहांपर उन्हें फीज भी कम देखने को मिलती है, आसानी से admission भी हो जाता है, सिर्फ आप need qualify है तो आपका admission हो जाएगा, पर यहां पर बहुत सारे students dentist बनना भी चाते हैं, dentist बनना चाते हैं, dentist बनने के लिए जैसे ही complete की 12th, 12th पास करते ही need का exam दिया, qualify हुए, counselling हुई, और उनका जाके BDS में admission हो जाता है, बट ऐसी बहुत सारी गलतियां हर साल बहुत सारे students करते हैं, पर जिसकी वजासे उन्हें बीच में ही 2 साल complete करने के बाद अपने course को पड़ता है, कई बार एक साल complete करने बाद course छोड़ना पड़ता है, मैंने तो ये भी देखा है कि 3 साल complete हो गए, बाद में BDS को छोड़ दिया, दूसरे course के तरह अबना रुप कर दिया, ऐसा होता क्यों है, ऐसा दोस्तों इसलिए होता है कि पहले शुरू में, आपने जब admission लिया, तो कई तरह की जो precautions होते हैं, साफधानिया होती है, वो आपने नहीं लिया और बाद में आपको पच्ताना पड़ा, आज मैं आपको बताऊंगा, ऐसी वो 10 या 11 गलतियां जो आप अक्सर करते हो एड्मिशन लेने में, आप अगर नहीं करोगे, तो अच्छा college भी च चैनल पर, जिसका नाम है distance and online education in India और मेरा नाम है विरिंदे वर्मा, जैसा आप सभी जानते हैं, देश विदेश की universities, colleges, उनके courses को explore and review करते हैं, और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाते हैं, दोस्तो BDS करने से पहले आप ये समझेए, कि Dental Council of India मानेता देती है क CB college को अगर उसे BDS course लाना है, मतलब dentist बनाना है अपने students को, दातों का doctor बनाना है, bachelor of dental surgery, जो की dentist act 1948 का है, उसके तहती सभी colleges में उन चीजों को follow किया जाता है, उन conditions को apply किया जाता है, क्या गलती हैं आप दोस्तों नहीं करेंगे, सबसे पहली और बहुत बड़ी गलती, जो अक बनाना है, medicine से related education आप ले रहे हैं, doctor बनना आप चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले exposure के और ध्यान देना है कि आपका college कितना exposure आपको दे पारा है, मतलब सिर्व ऐसा ना हो कि theory में ही आपका पूरा वक्त बरबाद कर दे और उसके पास तो patient ही नहीं है, मतलब आपको ऐसा exposure ही नहीं मिल पारा, जिससे आप practical सीखेंगे, दोस्तो जब तक आपको practically knowledge नहीं है, तब तक आप अच्छे से अपने patients का इलाज नहीं कर पाएंगे, वो होना बहुत जरूरी है, दूसरा, BDS जब आप करते हैं, सबसे पहले BDS को अच्छे से आप समझें, क्या समझें, BDS आप dentist बनने वाले है, dentist course करने के बाद में, जो आप BDS करेंगे, उसके बाद में, क्या scope है, आपको पता होना चाहिए, कहां कहां आपकी job लग सकती है, जौब नहीं लगी, तो आप क्या करेंगे, इसके बारे में आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, बहुत सारे students गलती क सब किसी के बोलने पर, जब MBBS में admission नहीं हुआ, तो BDS course कर लेते हैं, बाद में पच्छताना पड़ता है, आपको पता होना चाहिए, बहुत अच्छे से कि BDS के क्या scope है, BDS में क्या options आपको मिलेंगे, इस पर हमने वीडियो बनाई है, BDS के क्या scope है, आपको हमारे इसी चै चैनल को subscribe करें, ताकि किसी तरह की educational videos आप तक फोच सके सबसे पहले, NEET को बहुत अच्छे से आप त्यार करें, तीसरा point है कि NEET में आप जब exam देने गए हैं, NEET की बहुत अच्छे से preparation करें, NEET में अच्छे marks नहीं आते हैं, इसलिए आपको BDS के अन भी कई बार, कई students को कर अच्छे से NEET की त्यारी करें, अच्छे आप उसमें अगर marks score कर पाएं, बहुत अच्छे college में आपका admission दोस्तो हो जाएगा, BDS, अगर आप BDS में admission लेना नहीं चाहते हैं, आपने किसी मजबूरी से लिया क्योंकि आपका admission MBBS में नहीं हुआ, अगर NEET में अच्छे त्यार अच्छे में admission लेना चाहिए, सिर्फ colleges की आप बड़ी-बड़ी hoardings, बड़े-बड़े advertisement को देखकर admission ले लेते हैं, ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी है, college को देखें, college किस तरा से BDS को कराता आ रहा है, कितने batch अपतर निकले हैं, कोई batch अपतर complete हुआ भी है या नहीं, college fees कितनी charge करता है, ऐसे बहुत सरे सवाल होते हैं college को लेकर, college की आप ढंक से पड़ताल नहीं करते हैं, दोस्तो इसी वज़े से आपको problem आती है, college को visit करना, college को देखना, student से मिलना, ये सब इसी चीज़ में apply होता है, कि college का आप चैन, अच्छे से करें, देख ले, fees क्या होत अच्छी तरह पढ़ाते नहीं है, अच्छी faculty members नहीं है, अच्छे even classroom तक नहीं है, OPD उनके पास कहां से होगी, ये चीज़े आप जरूर देख लें दोस्तों, fees जरूर ये लोग उल्टिसी चार्ज करते हैं, बट वैसी आपको education देते नहीं है, fees को compare करना चाहिए, आप किस अच्छा point दोस्तों मैं आपको बोलूँगा, college visit जरूर करें, किसी भी college में आप admission लेने की सोच रहे हैं, अभी तक आपने college को visit नहीं किया है, college नहीं गए है, college जाएं, जाकर college को देखें, college को अच्छी तरह से समझें, students पढ़ रहे हैं, जाके उनसे मिलें, college को देखें कि उनका OPD कैसा चल रहा है, hospital कैसा चल रहा है, साथ महीं और भी क्या-क्या चीज़े है, college के पास, आप अगर college नहीं गए है, तो आपके साथ problem हो सकती है, सीधा आप admission लेकर class लगाने जाएंगे, तो काफी को चीज़े बदली-बदली आपको दिख सकती है, college को visit जरूर करें, बिना college visit करें, आप admission बिलकुल ना लें, साथवे point में दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जो precaution आपको लेनी है, वो है कि आप किसी भी college में admission लेते हैं, college visit तो आप जरूर करें, जो मैंने अभी आपको पहले बताया, बढ़ आप college members से जाकर जरूर मिलें, कई बार ऐ quality education लेना दोस्तों आपका हक है, college आपको quality education देगा और ऐसा नहीं देता है, तो आपके साथ खिलवार कर रहा है, आपको ऐसे college में admission नहीं लेना चाहिए, college में जाकर faculty members से मिलना चाहिए, कोन-कोन आपके lectures लेने वाले हैं, उनसे जाकर आप मिलें, ऐसा आप अगर नहीं कर रह जा रहे हो, future में हमेशा practically ही perform आपको करना होगा, theoretical काम तो आएगा, बट हमेशा जो काम आएगा वो है practical, कैसा exposure लिया, आप class से बाहर कितना निकले, OPD attend आपने कितना किया, अलग-अलग job कर seminars भी attend करने होते हैं, वो आपने कितने किये, साथ में कितने patients से आप मिले, उनकी नह अच्छे से किया होगा, वरना जो जितने भी colleges चल रहे हैं दोस्तों, जातर colleges exposure से बचते हैं, क्योंकि colleges के उसमें expenditures लगते हैं, खर्चे लगते हैं, उनसे वो हमेशा बच्चिने की कोशिश करते हैं, आप देखिए, कि जो पुराने students पढ़ रहे थे, उन्हें कितना exposure मिला, और कितने अच्छे से उन्होंने उन चीजों को समझा, साथ में 9 point में दोस्तों मैं आपको बोलूँगा, students से मिलना, आप जिसी भी किसी भी college में admission लेने के लिए अभी जा रहे हैं, आप वहाँ जा कर कोशिश कीजिए, उन students से मिलें, जो students अभी BDS course कर रहे हैं उस college में, आपके हाथ में डिगरी रह जाए, और BDS के नाम पर सिर्फ डॉक्टर तो नाम के आगे लगा है, पर आपको कुछ आता नहीं कि दातों एलाज करना कैसे हैं, और आप सामने वाले को ठीक से relief दे भी नहीं पा रहे हैं, साथ में दोस्तों last point में आपको बताना चाहूँगा, कि last point में बताते बताते मैं कुछ चीज़ आपको advice भी करूगा कि दोस्तों आप जब admission लेते हैं, कि सी भी college में आपने admission लिया, BDS करने के लिए आप गए हैं, उसी college में MBBS भी चलता है, BMS भी चलता है, BDS भी चलता है, BPT course भी करवाते हैं, nursing भी करवाते हैं, तो इसका मतलब hospital अच्छा खासा होगा, आपको exposure अच्छा मिलेगा, practically आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ऐसे colleges का chain आपको बिल्कुल करना चाहिए, अलग-लग students से, interaction होता है, बहुत कुछ दोस्तों आप जान पाते हैं, अलग-लग तरह के patients मिलते हैं, patients मिलते हैं, patients पर काम करने को आपक performance नहीं दे पाऊगे, उसके लिए बहुत सारे अलग-लग तरह के patients को मिलना जरूरी है, अलग-लग तरह के जो hospital सलते हैं, वहाँ पर आना जाना आपका होगा, तो आप बहुत कुछ जान पाएंगे, दोस्तों मैं उमीद करता हूँ, जो मैंने आपको 10-11 points जो आपको आज बत कर सके, अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दे, साथ में लगा बेल आकन जरूर दबा दे, ताकि इसी तरह की educational वीडियो आप तक पहुत सके सबसे बहुत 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 शुक्तिया दोसरे ने बाद, हमारे इस वीडियो के साथ बने आप हो आप दे, साथ हमारे उसी तरह को